Hello friends, welcome to our YouTube channel. So friends, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग ठीक से होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं, अगर आप मलेशिया जा रहे हैं, आपका वीज़ा इशू हो जाता है और टिकट इशू हो जाता है। सो दोस्तों, एक चीज़ का ध्यान रखें, कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, आपको एजेंट जो है वीज़ा दे देते हैं एंड टिकट दे देते हैं जो कि फेक होता है, जिसकी वजह से आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है, यहाँ तक कि आपको एयरपोर्ट से भी वापस आ जाना पड़ता है। सो दोस्तों, ऐसे में आपके पैसे भी फंस जाते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। सो कभी भी जाएं, अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल हो तो आप जो है अपना टिकट और वीज़ा ज़रूर वेरीफाई कर लें। सो बने रहिए आज की इस वीडियो में, स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि जो है आप अपना जो है टिकट कैसे वेरीफाई करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ में बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, आपको अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर आ जाना है। अगर आप मोबाइल से चेक करना चाहते हैं तो मोबाइल में जो भी ब्राउज़र आप यूज़ करते हैं उसको ओपन करेंगे। अब जैसे ही आपका ब्राउज़र ओपन हो जाता है, आपको सिंपली सर्च बार में टाइप करना है Malaysia airlines. Malaysia airlines type करने के बाद आपको सर्च कर लेना है। सो फ्रेंड्स, जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जो कि सबसे पहले वाले लिंक पे आप देख सकते हैं, मलेशिया एयरलाइन डॉट कॉम। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। आपको सिंपली इस वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। और फ्रेंड्स, इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आप जो इस पर क्लिक करके आप जो इसके साइट पर डायरेक्ट ओपन हो जाएंगे। सो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा जो कि इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। अब जो है जैसे ही आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे तो आपको होम पेज पे कई सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसा कि आप देख पाएंगे, फ़्लाइट्स का है, flight plus hotel and manage का है, चेक इन का है, फ़्लाइट स्टेटस का है, अपग्रेड का है। सो फ्रेंड्स, आपको टिकट चेक करने के लिए किस पे क्लिक करना है, सो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपके माइंड में किसी भी प्रकार का सवाल है तो आप जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं। सो फ्रेंड, टिकट चेक करने के लिए सिंपली आपको मैनेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं सो आपके सामने जो है नीचे ऑप्शन आ जाएगा मैनेज booking का, और फिर नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, जहां पे पहले वाले ऑप्शन में आपको booking रेफरेंस नंबर टाइप करना होगा एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन में लास्ट नेम टाइप करना है। सो चलिए यहाँ से booking रेफरेंस नंबर टाइप कर लेते हैं। और अगर आपको booking रेफरेंस नंबर नहीं पता तो आपके टिकट पे लिखा हुआ मिल जाएगा, जो आपने टिकट बुक कराया होगा या आपको जो भी टिकट मिला होगा उस पर आपको जो है रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। सो आपको जो है सिंपली रेफरेंस नंबर यहाँ पर टाइप कर लेना है और फिर लास्ट नेम में आपको अपना लास्ट नेम टाइप कर लेना है। उसके बाद आपको मैनेज booking वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
सो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो है प्रोसेस में होने लग जाएगा। आपको कुछ सेकंड वेट करना है, उसके बाद आपका टिकट जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप देख पाएंगे reservation name and date of issue, आपका टिकट जो है कौन से डेट में इशू हुआ है और आपके टिकट पे जो है कितने लोगों का नाम है। और यहाँ पे ई टिकट नंबर भी आप देख पाएंगे। अगर आपके टिकट पे नहीं है तो यहाँ से जो है आपको ई टिकट नंबर भी मिल जाता है। साथ में दोस्तों आपको क्यूआर कोड भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको ईमेल आईडी भी देखने को मिल जाता है कि आपके टिकट पे जो है कौन सा ईमेल आईडी लगा हुआ है। और भी डिटेल चेक करने के लिए आपको सिंपली जो है पेज को स्क्रॉल करना है और नीचे की तरफ आ जाना है। जैसे ही आप पेज को स्क्रॉल करेंगे तो नीचे में आपको जैसे कि आप जो है कौन से एयरपोर्ट से डिपार्चर करेंगे और कौन से एयरपोर्ट पर अराइवल करेंगे, यहाँ जो है आप वो डिटेल चेक कर पाएंगे। और फिर डिपार्चर टाइमिंग भी चेक कर पाएंगे, आप आपकी जो फ़्लाइट है वो कितने बजे की है और जहाँ पे आप अराइवल करने वाले हैं वो वहाँ पर आप कितने बजे तक अराइवल कर लेंगे और आपका टिकट जो है कौन से क्लास का है, इकोनॉमी क्लास का है या बिजनेस क्लास का है, यहाँ पे वो भी आप देख पाएंगे। सो फ्रेंड्स, इस साइट पर जो है आपको सारी डिटेल जो है देखने को मिल जाएगी। और फिर करंट फ़्लाइट स्टेटस अगर देखना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके आप जो है करंट फ़्लाइट स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। और फिर और स्क्रॉल करेंगे तो आपको बैगेज का ऑप्शन मिल जाएगा, आप जो है कितना केजी जो अपना बैगेज ले जा सकते हैं। सो यहाँ पर आप सारा डिटेल्स चेक कर पाएंगे और अपना टिकट भी आप वेरीफाई कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, इसके अलावा भी अगर आपके माइंड में कोई सवाल रह जाता है तो आप जो है कमेंट करके ज़रूर पूछिए। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और जो है आप ऐसे अपने टिकट को जो है ऑनलाइन वेरीफाई कर सकते हैं, यानी चेक कर पाएंगे। सो मिलता हूँ अगली वीडियो में। Take care, bye bye.